आपको पता चलेगा कि किस तरह से हमने ये लेवल्स फाइंड किया थे मैंने आपको बताया था कि क्योंकि ये important support zone है तो हमें यहां से bounce back देखने को मिल सकता है लेकिन वो जो bounce back होगा वो एक temporary bounce back होगा आपको दुबारा से वहां पर selling देखने को मिल सकती है तो आपने अगर आप price action नोटेस करें पिछले दो session का तो सबसे पहले हमें की reversal candle बनती होई नजर आए support पे जिसने further confirm किया कि हमें यहां पर bounce back देखने को मिल सकता है और आज का session अगर आप देखें तो आज का session एक gap up opening था लेकिन जो gap up opening थी वो इक resistance के आसपास थी यह resistance level भी हमने पिछले वीडियो में discuss के हैं आप चाहें जाकर इसको देख सकते हैं कि resistance levels क्या क्या थे तो जो इसका पहला resistance है वो था 11,320 के आसपास और निफ्टी की जो आज opening हुई थी ओपनिंग की करीब 307 के आसपास 11,307 के आसपास तो उसके बाद निफ्टी में हमें follow up action मतलब आगे तीजी का move होता हुआ नजर नहीं आया बल्कि opening के बाद हमें यहाँ पर गिरावट लगातार देखने को मिली और निफ्टी अपने low के आसपास आज close हुआ लेकिन आप जो closing देख रहे हैं वो support zone की अंदर अंदर हुई है closing आपकी है 11,190 के आसपास और हमारा जो support zone है 11,106 से 11,220 तो हम support zone की अंदर निफ्टी अभी भी support zone की अंदर ही trade कर रहा है और अगर आप यहाँ पर यह candle देखें यह candle एक लंबी मंदी की candle है और उससे पहली candle देखें तो एक green candle है और यह वाली candle ने पिछली candle को पूरी तरह से इंगल्फ कर लिया है तो यह जो candle है last engulfing candle हो सकती है क्योंकि यह support पर फार्म हुई है और आपने देखा कि यह green candle है और यह black candle है right so यह दोनों candle मिलकर बन जाता है last engulfing candle so यहाँ पर जो bounce back की probability अभी भी बनी हुई है क्योंकि यह दोनों candle एक bullish pattern है और support पर फॉर्म हुआ है RSI से हमें वैसे यहाँ पर कोई indication नहीं मिल रहे है so यहाँ पर हमें अभी भी pull back देखने को मिल सकता है अभी भी bounce back यहाँ पर चार्च पर probability पूरी तरह से बनी हुई है तो चलिए अब हम चलते हैं यहाँ पर daily chart पर और देखते हैं वहाँ पर किस तरह का price action हमें देखने को मिला उससे पहले हम Bollinger Bands भी देख लेते हैं ताकि हमें जो trend है trend की strength है वो भी पता चल सके So Bollinger Bands अगर आप देखें तो यहाँ पर prices lower band के साथ साथ trade कर रहे हैं पर उसको right नहीं कर रहे हैं और upper band और lower band का अगर आप direction देखें तो इन दोनों का direction एक ही तरफ है That means जो मंदी का momentum है वो comparatively कम हो चुका है अब चलते हैं daily chart के बाद early chart पर So early chart पर अगर आप दीखें तो यहाँ पर chart formation जो है वो lower low lower high इसकी है लेकिन RSI में आपको clear divergence देखने को मिल रहा है इसका मतलब वही होगा कि जो आपकी मंदी का train है उसमें momentum up कम हो चुका है और यहाँ पर bounce back के chances अभी भी बने हो और पंद्रा मिनट के अगर आप चार्ट देखें तो पंद्रा मिनट के चार्ट में आपको squeeze formation देखने को मल रहा है दोनों bands अपर बैंड और लोवर बैंड यहाँ पर काफी नेरो हो चुक है और RSIB आप अगर देखें तो यहाँ पर 40 पे support ले रहा है और उपर के level पे 60 पे resistance ले रहा है तो फिर से हमें उसी तरह का मिल सकते है कि resistance लेविल के आसपास हमें दुबारा से selling मिल सकती है तो एक तरह का यहाँ पर आपको sideways moment nifty में देखने को मिल सकता है अब चलते हैं बांक निफ्टी के चार्च पर So I hope nifty का review आपको समझ आए आपकी कोई queries है तो मज़े comment section में लिखके बताए जो हमारा overall perspective है weekly और monthly चार्ट पर वो अभी भी change नहीं हुआ है monthly closing आपको दो दिन में मिल जाएगी so that आपको idea लग जाएगा कि आगे हमें किस तरह का trend मिल सकता है कुछ levels हमने monthly level पर discuss किये थे अगर उसके उपर closing आती है या फिर उसके नीचे closing आती है तभी उस basis पे हम अपना view दुबारा से discuss करेंगे तो चलते हैं बांग निफ्टी के charge पर so यह निफ्टी का daily chart देख रहे है और निफ्टी का daily chart पर भी हमने आप पर support levels find out करे थे और यह support levels ते 28,905 के 28,780 के इसको भी हमने detail में discuss किया था कि कैसे हमने find out कि आप चाहे तो वो वीडियो जाकर देख सकते हैं link आपको description और comment section में मिल जाएगा सो इस level से क्योंकि important support levels से तो यहां से हमें bounce pack देखने को मिला पिछली तीन candles जो आप देख रहे हैं इन तीनों को मिलके यहां पर बन गया था morning star candlestick pattern जो एक bullish candlestick pattern है जो indicate कर रहा था कि यहां पर bounce pack आपको और भी देखने को मिल सकता है तो आज की session में आपने देखा कि एक gap up opening हुई लेकिन हमें follow up move देखने को नहीं मिला follow up इसलिए नहीं देखने को मिला क्योंकि उपर के level पे आपको यहां पर resistance देखने को मिल रहा है यह जो आप gap देख रहे हैं यह falling gap है और falling gap आने वाले move के लिए एक अच्छा resistance का काम करता है तो निफ्ती के लिए यह जो लेवल है यह जो zone है 29,770 से 29,620 का एक अच्छा resistance का काम कर सकता है तो अच्छा खासा यह resistance है आप इस levels को ध्यान रखे अगर आप swing trade करते हैं तो और अगर आप intraday trade भी करते हैं तो यह levels आपके लिए important हो सकते हैं कि आपको पता है resistance कहा है और resistance पे अगर आपको intraday पे price action ऐसा मिलता है कि वहाँ पे आपको resistance लेता हो देकर है कुछ भी अरिश candles बन रही है तो आप उसे साब से अपना trade ब्लान कर सकते हैं तो resistance level support levels आप हमेशा ध्यान रखे भले हैं आपको वह positional level पे मिल रहे हो या swing level पे मिल रहे हो resistance resistance होता है और intraday पे भी वह levels काम करते हैं तो आपने दिखा कि आज की जो closing हुई वह अपने low के आसपास ही हुई और अगर आप पिछली candle का close देखें पिछली candle का close था 29,325 का और आज की candle का जो close है वह है 29,295 का तो करीब-करीब same level है अगर आप यहां पर देखें और RSI से अगर आप यहां पर कोई information ले तो बहुत जादा information नहीं मिल रहा है तो daily chart basically आपको एक sideways action यहां पर दिखा रहा है कि ऊपर के level पे आपको बिगवाली देखने को मिल रहा है और नीची के level पे आपको बंदी देखने को मिल रहे है तो एक sideways action आपको देखने को मिल सकता है इस पर bollinger bands भी plot कर करके देख लेता है अगर आप देखें तो यह lower band से काफी यहां तक आच चुका है अगर यह वाला level जो हम resistance का देख रहे हैं अगर यह वाला level close होता है तो next resistance जो है जो काफी important है bank nifty के लिए वो है 3230 से 3220 का तो यह level अगर bank nifty निकालता है तो यह जो मंदी आप देख रहे हैं यह मंदी यहां पर हो सकता है कि यह मंदी यहां पर complete हो चुकी है तो यह दोनों levels आप ध्यान में रखें लेकिन यह जो levels है 3230 से 3220 के यह काफी ज़ादा important है अब चलते हैं early chart पर so early chart पर अगर आप देखें तो RSI यहां पर आपको clear divergence देखने को मिल रहे है prices में भी यहां पर आपको bounce back देखने को मिल रहा है उपर के level पर देखें आज की candle आपने जो पहली candle early chart पर देखी वो एक bearish belt hold candle थी उसके बाद थोड़ा सा यहां पर एक hold हुआ फिर एक लंबी मंदी के candle बनी और 40 के level तक आते आते हैं यहां पर फिर से bounce back देखने को मिल रहा है तो एक clear sideways action आपको यहां पर early chart पर मिल रहा है और daily chart से भी हमें वोई indication देखने को मिल रही थी और वो लिन जो bands भी अगर आप देखें तो यहां पर यह narrow होते हुए नजर आ रहे है ज जैसे आज की candle यह 29th July है 29th July की यह पहली candle है अगर आप पहली candle देखें 15 minute की तो यह bearish marabozoo candle था जो resistance पर फॉर्म हुआ था तो अगर आप important intraday trade करते हैं तो यह levels आप ध्यान में रख सकते हैं important levels है और उन levels के आज-पास आप price action को notice कीजिए राइट तो उसके बाद आपने देखा कि यहां थोड़ा थोड़ा यहां पर आपको बहुत small candles यहां पर बनती हुए नजर आई जिसका मतलब जो मंदी का momentum है वो यहां पर बहुत अच्छा नहीं है तो यह एक sideways momentum में bank nifty trade कर रहा है चाहे आपको daily chart देखें चाहे आपको early chart देखें 15 minute देखें तो एक sideways action में है उपर के level पर assistance है नीचे के level पर support है क्योंकि हमने monthly level पर discuss किया था कि bank nifty के important level के आसपास है monthly closing इस month की काफी important है हमें देखना होगा कि वो levels यहां पर hold होते हैं या break होते हैं तो आज 29 जुलाई है दो trading session और बचे हैं तो बहतर यहां पर वेट और वाच करें कोई भी trade इस levels पर यहां पर काफी जादा risky है तो आप wait and watch करें price action देखें कि किस तरह का price action यहां पर रह सकता है sideways रह सकता है और जिस भी direction में हमें आके जब clear signals हमें यहां पर मिलेंगे उस हसाब से हम levels को अपने दुबारा से define करेंगे overall perspective देखेंगे कि क्या हमारा perspective change है उसी साब से हम अपना daily review continue करेंगे so I hope कि वीडियो आपको पसंद आया हो आपको informative लगा हो आप बताइए कि इस वीडियो में आपको क्या क्या सीखने को मिला क्या क्या information आपको अच्छी लगी और कौनसी information है जो आप वीडियो में जानना चाते हैं जो इस वीडियो में नह बताए और आप चाहें तो मेरा facebook group भी join कर सकते हैं अपनी queries screenshot के साथ post कर सकते हैं मैं उनको reply करूँगी और आपकी कोई भी queries हैं तो please do post in the comment section below I will meet you in our next video till then bye bye have a happy learning